मेरे प्यारे देश्वासियों, आज मैं अपनी बात की शुरुवात एक वेद वाक्य के साथ करना चाहता हूँ कुरुतम में दक्षिने हस्ते, जयो में सव्याहित हो। इस बात को भारत के संदर्ब में देखें, तो बहुत सीधा साधा अर्थ यही हैं, हमारे देश ने एक तरफ करते वका पालन किया, तो दूसरी तरफ उसे बड़ी सफलता भी मिली। कल 21 अक्तुबर को भारत ने वन बिलियन सो करोर वेक्सिन डोज का कठीन, लेकिन असाधारन लक्ष प्राप्त किया है। इस उपलब्दी के पीछे, 130 करोर देश वासियों की करतव्य शक्ति लगी है। इसलिए ये सफलता भारत की सफलता है, हर देश वासी की सफलता है। मैं इसके लिए सभी देश वासियों को रदय से बढ़ाई देता हूं। साथियों, सो करोर वेक्सिन डोज, ये केवल एक आंकड़ा नहीं है। ये देश के सामर्थ का पतिबिम्ब है, इतिहास के नए अध्याय की रचना है। ये उस नए भारत की तस्वीर है, जो कठीन लक्ष निर्धारित कर उन्हें हासिल करना जानता है। ये उस नए भारत की तस्वीर है, जो अपने संकल्पों की सिद्धी के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा करता है। साथियों, आज कई लोग भारत के वैक्सिनेशन प्रोग्रेम की तुन्ना दुनिया के दूसरे देशों से कर रहे हैं। भारत ने जिस तेजी से सो करोड का वन बिलियन का आकड़ा पार किया है, उसकी सरहना भी हो रही है। लेकिन इस विश्ट्रेशन में एक बात अक्सर छूड जाती है, कि हमने ये शुरुवात कहां से की है। दुनिया के दूसरे बड़े देशों के लिए वैक्सिन पर रिसर्च करना। वैक्सिन खोजना, इसमें दस्रकों से उनकी महारत हैं, एक्सपर्टाइज थी, भारत अधिक तक इन देशों की बनाई वैक्सिनेशन पर ही निर्फर रहता था। हम भार से मंगवाते थे। इसी वज़े से जब सो साल की सबसे बड़ी महामारी आई, तो भारत पर सवाल उठने रगे हैं, क्या भारत इस वैक्सिन महामारी से लड़ पाएगा, भारत दूसरे देशों से इतनी वैक्सिन खरेंदे का पैसा कहां से लाएगा, भारत को वैक्सिन कब मिलेगी, भारत के लोगों को वैक्सिन मिलेगी भी या नहीं, क्या भारत इतने लोगों को टीका लगा पाएगा, कि महामारी को फैलने से रोख सकें, भांती भांती के सवाल थे, लेकिन आज ये सो करोड वैक्सिन डोज, हर सवाल का जवाब दे रहा है, भारत ने अपने नागरिकों को सो करोड वैक्सिन डोज लगाई हैं, और वो भी मुक्त, बिना पैसा लिये, साथियों, सो करोड वैक्सिन डोज का एक प्रभाव ये भी होगा, कि दुनिया, अब भारत को कोरोना से जादा सुरक्षित मानेगी, एक फार्मा हप के रुप में, भारत को दुनिया में जो स्विक्रूती मिली हुई है, उसे और मजबूती मिलेगी, कि पूरा विश्व आज भारत की इस ताकत को देख रहा है, मैसूस कर रहा है, साथियों, भारत का वैक्सिनेर्शन अभ्यान, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और सबका प्रयास का सबसे जीवन उधारन है, कोरोना महामारी की सुरुवात में, ये भी आशंकाय व्यक्ति जा रही थी, कि भारत जैसे लोग संतर में, इस महामारी से लड़ना, बहुत मुश्किल होगा, भारत के लिए, भारत के लोगों के लिए, ये भी कहा जा रहा था, कि इतना संयम, इतना अनुशातन, यहां कैसे चलेगा, लेकिन, हमारे लिए लोग तंतर का मतलब है, सब का साथ, सब को साथ लेकर, देश ने सब को वैक्षिन, मुक्त वैक्षिन का अध्यान सुरु किया, गरीब, अमीर, गाव, शहर, दूर, सुजूर, देश का एकी मंत्र रहा, कि अगर बिमारी भेज़भाव नहीं करती, तो वैक्षिन में भी बेज़भाव नहीं हो सकता, इसलिए यह सुनिश्चित किया गया, कि वैक्षिनेशन अभ्यान पर बियाइपी कल्चर हावी न हो, कोई कितने ही बड़े पत्पर क्यों न रहा हो, कितना ही धनी क्यों न रहा हो, उसे वैक्षिन सामान्य नागरिकों की तरह ही मिलेगी, साथियों, हमारे देश के लिए ये भी कहा जा रहा था, कि यहाँ जादा तर लोग टीका लगवाने के लिए आएंगे ही नहीं, दुनिया के कई बड़े विच्छित देशों में, आज भी वैक्षिन हेजिटेंसी एक बड़ी चुनोती बन गई है, लेकिन भारर कर दिया है, साथियों, किसी अभियान में जब सबका प्रयास जुड़ जाता है, तो परणाम अदभूती ही होते हैं, हमने महामारी के ख़लाब देश की लड़ाई में जन भागीदार को अपनी पहली ताकत बनाया, फर्स्ट लाइन अफ डिफेंस बनाया, देश ने अपनी एक जुड़ता को उरजा देने के लिए, ताली थाली बजाई, दीए जनाये, तब कुछ लोगों ने कहा था कि क्या इससे बिमारी भाग जाएगी, लेकिन हम सभी को उसमें देश की एकता दिखी, सामोहिक शक्ति का जागरण दिखा, इसी ताकत ने कोवीड वेक्सिनेशन में, आज देश को इतने कम समय में सो करोड तक पहुँचाया है, कितनी ही बार हमारे देश ने एक दिन में एक करोड टीका करन का आकड़ा पार किया है, ये बहुत बड़ा सामर्त है, प्रबंद काउशल है, टेक्नलोजी का बहतरी निस्तमान है, जो आज बड़े बड़े देशों के पास भी नहीं है, साथियों, भारत का पूरा वेक्सिनेशन प्रोग्राम विज्ञान की कोख में जन्मा है, विज्ञानिक आधारों पर पन्पा है, और विज्ञानिक तरीकों से चारों दिशाओं में पहुचा है, हम सभी के लिए गर्व करने की बात हैं, कि भारत का पूरा वेक्सिनेशन प्रोग्राम, साइन्स बॉन, साइन्स डिवन और साइन्स बेज रहा है, वेक्सिन बनने से पहले और वेक्सिन लगने तक, इस पूरे अभ्यान में हर जगह साइन्स और साइन्टिविक एप्रोच शामिल रही है, हमारे सामने चुनवती मैनुफेक्टिरिंग को लेकर भी थी, प्रोडक्शन को स्केल अप करने की भी थी, इतना बड़ा देश, इतनी बड़ी आबादी, उसके बाद, अलग-अलग राज्यों में, दूरदराज इलाकों में, समय से व्यक्शिन पहुचाना, ये भी किसी भागी रदकारे से कम नहीं था, लेकिन वैज्यानित तौर तरीकों और नए नए इनोवेशन से, देश ने इस चुनोतियों के समाधान तला से, अवज साधन स्पीड से, संसाधनों को बढ़ाया गया, किस राज्य को कितनी वैक्शिन कब मिलनी चाहिए, किस इलाके में कितनी वैक्शिन पहुंचिनी चाहिए, इसके लिए भी वैज्यानिक फर्मिले के तहरे काम हुआ, हमारे देश ने कोविन प्रेटफॉर्म की जो व्यवस्था बनाई है, वो भी विश्व में आकरसन का केंद्र हैं, भारत में बने कोविन प्रेटफॉर्म ने न केवल आम लोगों को सहुलियत दी, बलकि हमारे मेडिकल स्टाप के काम को भी आसान बनाया, साथियों, आज चारों तरफ एक विश्वास है, उत्सा है, उमंग है, समाज से लेकर, एकोनामी, हम हर तप्रेपर देखें हैं, आप्टिमिजम, आप्टिमिजम, आप्टिमिजम ही नज़ा आता है, एक्सपर्ट्स और देश-विदेश की अनेक एजन्सीज, भारत की अर्थिवबस्ता को लेकर, बहुत सकारात्मग है, आज भारतिय कंपनियों में, न सिर्फ रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट आ रहा है, बलकि युवाओं के लिए, रोजगार के नए आउसर भी बन रहे हैं, स्टार्ट अप्स में, रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट के साथ ही, रिकॉर्ड स्टार्ट अप्स युनिकॉर्ड बन रहे हैं, हाउसिंग सेक्टर में भी नई उर्जा दिख रही हैं, पिछले महिनों में किये गए, कई सारे रिफॉर्म्स, कई सारे इनिशेटिव, गती शक्ती से लेकर नई ड्रॉन पॉलिसी तक, भारत की अर्थववस्ता को और तेजी से आगे बढ़ाने में बड़ी भुमी का निभाएंगे, कोरोना काल में कृषिक छेत्र ने हमारी अर्थववस्ता को मजबूती से संभाले रखा, आज रिकॉर्ड लिवल पर अनाज की सरकारी खरीद हो रही हैं, किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसे जा रहे हैं, वैक्सिन के बढ़ते हुए कबरेट के साथ साथ, आर्थिक सामाजिक गतिवीदियां हो, खेल जगत हो, टुरिजम हो, एंटरेटेन्मेंट हो, सब तरफ सकारात्म गतिवीदियां तेज हो रही हैं, आने वाले त्योहरों का मौसम, इससे और गति देगा, और शक्ति देगा, साथ क्यों, एक जमाना था, जब मेडिन ये कंट्री, मेडिन भो कंट्री, इसी का बोलवाला था, बहुत क्रेज हुआ करता था, लिकिन आज हर देश वासी, ये साक्षात अनुभो कर रहा है, कि मेडिन ये इंडिया की ताकट, बहुत बड़ी होती है, और इसलिए, आज मैं आपसे फिर ये कहूंगा, कि मैं हर छोटी सी छोटी चीज, जो मेडिन इंडिया हो, जिसे बनाने में, किसी भारत वासी का पसीना बहा हो, उसे खरीडने पर जोर देना चाहिए, और ये, सब के प्रयास से ही संबव होगा, जैसे स्वच्छ भारत अभियान, एक जन अंदोलन है, वैसे ही, भारत में बनी चीज खरीदना, भारतियों द्वारा बनाई चीज खरीदना, वोकल फोर लोकल, ये, हमें ब्यहवार में लाना ही होगा, और मुझे विश्वास है, सब के प्रयास से, हम ये भी करके रहेंगे, आप याद करिए, पिछली दिवाली, हर किसी के मन मस्तिश्क में, एक तनाव था, लेकिन, इस दिवाली, सो करोड वैक्षिन डोज के कारण, एक विश्वास का भाव है, अगर मेरे देश की वैक्षिन, मुझे सुरक्षा दे सकती हैं, तो मेरे देश का उत्पादन, मेरे देश में बने सामान, मेरी दिवाली और भी भव्य बना सकते हैं, दिवाली के दौरान, विक्री की एक तरफ, और बाकी साल की विक्री, एक तरफ होती है, हमारी यहां दिवाली के समाएं, तो हाडों के समाएं, विक्री एक दम बढ़ जाती है, सो करोड वैक्सिन डोज, हमारे छोटे छोटे दुकान दारों, हमारे छोटे छोटे उद्देमियों, हमारे रेहडी पट्रिर वाले भाईयों बहनों, सभी के लिए आशा की किरण बन कर आई है, ताथियों, आज हमारे सामने, अमृत महोटसव के संकल्ब है, तो ऐसे में, हमारी यह सभलता, हमें एक नया आत्म विस्वाद दिलाती है, हम आज कह सकते हैं, कि देश, बड़े लक्षत तय करना, और उसे हासिल करना, बख्खु भी जानता है, लेकिन इसके लिए, हमें सतत सावधान रहने की जरुवत है, हमें लापरवान नहीं होना है, कवच कितना ही उत्तम हो, कवच कितना ही आधुनिक हो, कवच से सुरक्षा की पूरी गारंटी हो, तो भी, जब तक युद्ध चल रहा है, हथियार नहीं डाले जाते, मेरा आग्रह है, कि हमें अपने त्यौहारों को, पूरी सतर्फ़ा के साथ ही मनाना है, और, जहां तक मास्क का सवाल है, कभी कभी ज़रा, लेकिन अब तो, डिजाइन की दुनिया भी मास्क में प्रविश्च चुकी हैं, मेरा इतना ही कहना है, जैसे हमें जूते पहन करके ही बार जाने के आदर लग गई है न, बस वैसे ही, मास्क को भी एक सहच स्वभाव बनाना ही होगा, जिन को अभी तक वैक्सिन नहीं लगी है, वो इसे सरवोच्च प्राथिकता दें, मुझे पूरा भरोसा है कि हम सब मिलकर प्रयास करेंगे, तो कोरोना को और जल्द हरा पाएंगे, आप सभी को आने वाले त्योवारों की एक बार फिर बहुत बहुत शुप्रामना हैं, बहुत बहुत धन्यवाद,